Sirimiri Bhakti में आप सबका स्वागत है दोस्तों। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर नए वीडियो की जानकारी मिल जाए। आज हम साल 2022 के पहले सूर्य ग्रहण के बारे में जानने वाले हैं। 30 अप्रैल साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण भारत में कितने बजे, कब और कहाँ दिखाई देगा? ज्योतिष अनुसार साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल शनिवार के दिन लगने जा रहा है। ग्रहण एक खगोलीय घटना है। साल का ये पहला सूर्य ग्रहण बहुत ही खास माना जा रहा है। शास्त्रों के अनुसार 30 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण बैसाख माह की अमावस्या को लगेगा। इस दिन शनिश्वरी अमावस्या होगी, जो शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही खास मानी जाती है। आज हम आपको साल 2022 के पहले सूर्य ग्रहण का समय, ग्रहण कहाँ दिखाई देगा, शनि अमावस्या पर किए जाने वाले उपाय और ग्रहण के दौरान क्या करे क्या न करे, इन सभी बातों के बारे में बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं सूर्य ग्रहण और अमावस्या का समय। साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल शनिवार को बैसाख कृष्ण अमावस्या पर लगेगा। ये आंशिक सूर्य ग्रहण होगा। ज्योतिष अनुसार ग्रहण दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी पश्चिमी हिस्से, प्रशांत महासागर, अटलांटिक और अंटार्कटिका में नजर आएगा। भारत में इसकी दृश्यता शून्य होगी, यानी ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। ऐसे में इसका सूतक मान्य नहीं होगा। भारतीय समयानुसार सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल की मध्यरात्रि बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर 1 मई को सुबह चार बजकर सात मिनट तक का रहेगा। वहीं शनिश्वरी अमावस्या 30 अप्रैल को प्रातःकाल बारह बजकर उनसठ मिनट से शुरू होकर 1 मई प्रातःकाल एक बजकर उनसठ मिनट पर समाप्त होगी। आइए अब देखते हैं ग्रहण के दौरान क्या करें और क्या न करें। ग्रहण काल के दौरान किसी भी मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होती है। ग्रहण के समय पूजा स्थल को किसी पर्दे से ढककर रखना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण लगने से पहले खाने पीने की चीजों में तुलसी की पत्ती डालनी चाहिए और ग्रहण समाप्त होने के बाद इन्हें निकाल दे। ग्रहण काल के दौरान अपने इष्ट देवी देवताओं और सूर्य मंत्रों का जाप करना लाभकारी माना जाता है। ग्रहण के सूतक काल लगने के बाद घर में न तो भोजन पकाना चाहिए और न ही उसे ग्रहण करे। हालांकि शास्त्रों में बीमार, बूढ़े और बच्चों को इसकी कोई मनाही नहीं है। ग्रहण के समय बाल काटना, नाखून, दाढ़ी मूछ, कलह और गुस्सा नहीं करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के दौरान वातावरण में नकारात्मक शक्तियां प्रभावी रहती है, इसीलिए गर्भवती महिलाओं को सूर्य ग्रहण की छाया से बचना चाहिए। ग्रहण को खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद घर में गंगा जल का छिड़काव करके घर को शुद्ध करना शुभ माना जाता है।
ग्रहण समाप्त होने पर स्नान करना चाहिए एवं दान करना शुभ माना गया है। शास्त्रों की माने तो सूर्य और शनि पिता पुत्र है। 30 अप्रैल शनिश्चरी अमावस्या और सूर्य ग्रहण होने के कारण पिता पुत्र का ऐसा दुर्लभ संयोग पिछले सौ वर्षों में नहीं बना है। ऐसे में इस संयोग में किए उपाय बहुत ही लाभकारी माने जाते हैं। इस दिन भगवान शिव और हनुमान की पूजा करने से भी संकटों से छुटकारा मिलता है। शास्त्रों के अनुसार अगर इस दिन शनिदेव को तेल चढ़ाकर काले कपड़े पर उड़द की दाल और काले तिल रखकर शनि मंदिर में दान किया जाए तो ये बहुत ही शुभ होगा। शनिश्चरी अमावस्या के दिन प्रातःकाल स्नान करके पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाए और दान करे, इससे शनि के अशुभ प्रभाव खत्म होते हैं और पितरों की आत्मा को भी शांति मिलती है। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।